नमस्कार, गुडलग टिप्स में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ अर्पित दोस्तों रूज लेकर आते हैं हम आपका देनिक राशीफल बदाएंगे क्या नया होने वाला हजाब के दिन में आपका दिन अच्छा होगा, साथ ही क्या आल आप दिलाएगा बदाएंगे आपकी परिशान यूज से बचने के कुछ आसाम जेट टिप्स आपके अपने कारिकरम गुडलग टिप्स में दोस्तों क्या करना है आपको आचके दिन को सफल बनाने के लिए साथी क्या कहता है आज का आपका राशीफल बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है जाने मारे जोतिश अचारे पंडित मुकेशासरी जी पंडिशी आपका बहुत-बहुत स्वागत हमारे स्टूडियो में जैशी किष्णा, जैमाता की, जैशी हरी, वेरी गुड मॉनिंग आप सभी दर्शक पंडिजी से जान सकते हैं आपकी परिशानी और मुश्किलों से निकलने का हल बस कुछ आसाम से उपायों के साथ बस आपको हमें कॉल करना है हमारे नम्मल लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है कॉल करने के साथ बस आपको हमें अपना नाम, जन्म की तारीख, जन्म का समय और जन्म का स्थान बताना है तो देर किस बात के उठाई अपना फोन और कर दीजे हमें कॉल चलिए उससे पहले जान लेते हैं आपके सितारों के हाल और आपकी तारों के चाल गुड़क्रिपकारक्यम के सभी दर्शकों के उपर भवान शीहरी का, मा लक्ष्मी का, मा बगलामू की का आशिरवाद और कप्रदस्ट्री हमेशा बनी रहे आप सभी का कल्याद को आए जानते हैं कि क्या कहती है आज के दिन किस्मत आपकी कैसे रहेंगे आज आपके सितारे, आज के दिन को शुब बनाने के लिए आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, सब पर चर्चा करेंगे साथी साथ जानेंगे दुर्भग लाने वाले कुछ गलत आदतों के बारे में तो शुरुवात करते हैं आज के दैनिक राशी फल के साथ में, पथम जो राशी है वो है मेश राशी, मेश राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज के दिन आपके भग्य के सभी दुवार खुले हैं, आप यही समझकर अपने प्रयास करेंगे कि भाग्य की जो प्रबलता है, सपोर्ट आप दर्लक जो है, वो आज आपको मिलेगी और उसके मिलने से आपके सभी कारियों में आज आपको इच्छित सफलता प्राप्त हो सकती है आज के दिन के सफलता के लिए घर में प्राते कपूर आरती अवशी कीजिएगा अगली जो राशी वो है व्रशेब राशी, व्रशेब राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज के दिन काफी परिशम और दोड़भाग के बावजूद सोची वी जो काम है, विचारे वी जो काम है उसमें थोड़ी सकसिज मिलने में देरी हो सकती है उसके कारण थोड़ा मन खराब हो सकता है मान समान बरकरार रहेगा पर कुछ financial losses होने की संभावना है आज के दिन के सफलता के लिए देवी बंदिर में एक पानी वाला नारेल अवश्य चलाएगा अगली जो राशी वह है मिथुन राशी मिथुन राशी वाली जो हमारे दश्यक है आज सुबह ही कुछ अच्छा समय आपके हाथ में होगा आज आपको किसी न किसी बात की चिंता सताएगी लेकिन आपके पास इंतजार करने का समय है लियाजा हडबड़ी करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आज के दिन के सफलता के लिए मातुलसी जी में जल का अर्ध प्रदान कीजिएगा परिक्रमा करिएगा निश्य तोर पे दिन अच्छा कुछ रही है पणिजी आगे की राश्यक्ता बढ़ने से पहले हमारे पास एक मेल आया था मनीशा जी का जुन जुनु से इनकी जन्म की तारीक है 22.1.193 में उनके जन्म का समय है शाम का साथ बचकार 15 मिनट का पणिजी जानना चाहती थी कि इनका करियर किस तरह रहेगा आ गए आने वाले समय में उनकी शादी कब तक कुछ जाएगी दिखिए बटा निश्य आपकी जन्म कुन्ली के अंदर को समस्या है समस्या ये है कि आपका जो सब्तम भाव है विवा का घर है महाँ पे चार ग्रह एक साथ बैठे हैं सूरे बुद्र शनी और चंदरमा सूरे शनी जब साथ हो जाता है तो चंद ग्रहन योग पितर दोश बन जाता है सूरे चंदरमा जब साथ हो जाता है तो भी ग्रहन योग बन जाता है क्योंकि सूरे और चंदरमा कभी साथ नहीं हो सकते हैं सूरे उदा होता है तो चंदरमा अस्त होता है तो जो यह यूती है यह इंडिकेट करती है कि आपकी मेरिज लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा सक्सिज नहीं इसलिए जब भी आपका विवा हो तो पूर्ण रूप से कुनली मिलान करके विवा करना अतियावशक है ग्रहों को देखके विवा करना अतियावशक है राउ की अठारा साल की मादशा आपको चल रही है गुमे दिरतन मध्यमा उंगली में सवा साथ रती का चानी में रहीवार के दिन धारन कर लीजी नेमित रूप से केले और तुलसी के पौधे की कम से कम 11-21 परिक्रमा कीजी आने वाला समय सप्टेंबर 2016 के पर शाथ आपका विवा का भी योग बनेगा और बहुत सारे काम भी आपके पूर्ण है पंडी जी अपका बहुत-बहुत च्वागत है मर्शी हूं मैं अपना सवाल पूछिया पंडी जी से हाँ हेलो पंडी जैसरी किष्णा जैसरी किष्णा बिटा मैं पर्ले भी पूछा था आपको इनके बारे में वह नहीं कर रही हूं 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 जमीन अमारे फेवर में होगा का फैसलादी केज तल रहा हूं उसका देखो बिंदु जी निशित तोर पे जो जमीन जायदात का सुख है वो आपके हस्बन को मिलेगा इसमें कोई दोराई नहीं है आपके फेवर में होगा एक और मैंने आपको बताया था इनके मंगल शनी का कॉंबिनेशन है यदि आप चाहते हैं कि इनके जीवन में सब प्र में मंगल शनी दोनों एक साथ बैढ़ गे जिन जातकों कि जनम कुल्री में मंगल शनी का कॉंबिनिशन हो जाता है एक साथ बैढ जाते है अकसर देखा गया है कि ऐसे लोगों को जीवन में या तो शारिरी कि आ आर्थिक या मानसिक कोई नहीं समस्या बनी रहती है तो उनक अंगल्शने की शांती करवा लिजेगा और विश्वाश रखे जब इन जायदात का सुख इनको मिलेगा इसमें कोई दोराई नहीं है निमेत रुप से हनमाज चालिशा का पाट तो कर लिए पंडीजी ओभी के लिए एक और दर्शक अमाज साथ जुड़ी है रतंगर से शांती जी है जो कि अपने पुत्र के बारे में जानना चाहती है इनकी जन की तारीक है नौ मई उन्निसो चुराण में शांती जी इनका जन का समय भी बता दीजिए फिर अपना सवाल पूछिए पंडीजी मेरे बेते के बारे में पूछना काती हूँ आप से पहले मैंने पूछा कई आपने खेजडी की पूजा के लिए का मैंने खेजडी की पूजा करवा दी और हवन भी करवा दिया और विष्ण वभान के किलंगी भी चुड़ा दी लेकिन अभी तर कोई समंध पंडीजी मुझे आप पर बहुत विष्वास है मैं आपके कहने सारे काम कर रही हूँ तो करपया ये मुझे बते या मैं आपसे जेपूर में मिलना चाहती हूं तो मिल भी सकती हूं क्या मैंने आपके नंबर भी देखिए मेरे बेटे को भी आपका भोत विष्वार तरपंड़ जी देखिए शांती जी दन्यवाद आपका और ये जोति शास्तर जो है ये विश्वाश ही है आस्ता है विश्वाश है और मेरा काम जो है वो आपको सही रास्ता दिखाना है शास्त जो कहते हैं जनम पत्री जो कहती है वो रास्ता दिखाना है चलना आपके हाथ में जहां तक आपके बच्चे की जनम कुली का सवाल है इसकी जनम कुली में जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि इसकी जनम कुली बहुत अच्छी है सूरे उच्छे का है शुक्र स्वग रही ह शनीस वग रही है इसकी जलम कुली में और शुक्र की मादशा और बुद कांतर चल रहा है कुली बहुत अच्छी है इसमें कोई दोराय नहीं है इसी वर्ष में अगस्त 2016 के पश्यात में और तीन जनवरी 2017 के बीच में इसका विवाह तैह होगा हो जाएगा तैह की बातनी विवाही हो जाएगा तो आप एक तो बहुत जल्दी परिशान मत तो यह बच्चा भी छोटा भी एज़ात इतना बड़ा भी नहीं है कि आपको यू लगे कि गर में छोड़ी तो बैटी नहीं कि उसको पढ़ना ना है अच्छी कुली है विवाह हो जाएगा इस वश के अंति तक बाकी जो आपको उपाए बताएं वो आप कर चुके हो अर्श्वनी नक्षतर गंडमून नक्षतर का जनम में उसकी भी पूजा अपने करवाली होगी पैदा होती एक इसको बोलिए कि हो सके तो रहिवार के दिन भैरुजी के मंदिर के दर्शन करें दाल की कचोरी दई मरती चड़ाएं बाकी सब अच्छा होगा और हम भी मातारानी से प्रात्ना करेंगे कि यह इस बच्चे का काम जो है वो शिगर और जॉब और सब सेक्टर इसका अच्छा रहे है अच्छा जी है जो कि अपने भाई आशीश के लिए जानना चाहती है आशीश की जन्म की तारीक है बाइस नौ नाइटीन एटीन आइन के जन्म का समय है रात का बारा बच कर पंदरा मिनट का आश्व जी आपका बहुत-बहुत श्वागत है मार्शू मैं अपने सवाल कि गवर्मेंट जॉब कब तक लगेगी वो तैयारी कर रहा है जॉब के लिए खासी टाइंटेश देखो भीटा इस आपकी ब्रदर की जन्म कुर्ली बहुत अच्छी है गजकेसरी योग बना है चंदरगुरू का कॉम्बिनेशन है ये इंडिकेट करता है कि ये बच्चा ह प्रोष पर जा सकता है आरे सौफिसर आइस आइस आफिसर बन सकता है कलेक्टर बन सकता है सुझत बुद बुद आदित-त-त योग होने के कारण इस बच्चे की जीवन में संपूल प्रकार के स्वह रहेंगे गारी गोड़ा बंगला सब कुछ रहेगा। शिक्षा के शेत्र में शुक्र सुख रही ये इंडिकेट करता है कि हायर एजूकेशन की तरफ ये बच्चा जाएगा लेकिन इसके साथ समस्या क्या है इसके भागिस्तान में राहू बैड़ गया राहू जो है वो सर पे साम कभी भी सीधा नहीं चलता है उसी तरीके से इसका जो लग फेक्टर है वो कई बार सपोर्ट नहीं करेगा तो यदि आप चाहते हैं कि इस बच्चे का लग फेक्टर सपोर्ट करें गोमेद रतना आता है वो सवापांस सवासात रती का मद्धिमा उंगले में चांदी में राइवार के दिन उसको धारन करवा लिजी निशित सीदे हाथ में सबसे चोटी उंगले में बुधुवार के दिन और इसको बोलिए कि कोशिश करें बुधुवार के दिन गौसे वावश्य कर सके अपने हाथ से और साल में एक बार इसके वजन के बराबर गुड का दान गौशाला में करवाई ये निशित और पे बच्चा ब सबसकर पार्च मिनट का है मुंत जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है मार्शू में अपना सवाल पूछिया पंडेजी से राच पिताजी का जो एक समय चल रहा है शनी की मादशा राहू का अंतर काम यह है कि हर काम के अंदर हुकावट लेकर आना जमीन जायदात से संबंदित परिशानिया पैदा करवाना हर काम में रुकावट लेकर आना यह जो पीरड है इनका भी दो साल और से लेगा अक्टूबर 2018 में यह पीरड खत्म होगा तो थोड़ा सा समय जो है वो आपके पिता के फेवर का नहीं है करना क्या है वो मैं आपक करें उड़त की डाल के बने वे पकवान जैसे दई बड़े आप ले लिजेगा उसमें नमक नहीं डालना है हर बड़े के उपर एक एक लोंग लगा के और भेरुजी महराज को चड़ाए 1121 जितने आपकी शद्दा होई आपके पिताजी को बोलेगा तो उनसे उनकी जो पर अलुपाय से काफी समस्याओं का समधान मिल जाएगा अज क्या कुछ खास है करक सिंग और कन्याराशी वाले चातकों के लिए करक राशी वाली जो हमारे दर्शक है आज यदि आप अपने काम से काम रखें और तत्परता से अपने काम पर ध्यान दे कंसंट्रीट करें तो निश्यत तोर पे आपके सभी आज के काम सफल होंगे समस्याओं का समधान मिलेगा आज के दिन के सफलता के लिए किसी छोटी करनया के चरन चूकर पाऊँ चूकर दिन की शुरुबात कीजिएगा अगली जो राशी वह है सिंग राशी सिंग राशी वाली जो हमारे दर जो भी इच्छा अनुसार आप खिला सकते हैं अगली जो राशी हो है कन्या राशी कन्या राशी वाली जो हमारे दर्शक हैं आज के दिन सौभाग्य आपके द्वार पर खड़ाए हर कारे में आपको सफलता मिलेगी निश्री तोर पर कारे साधक गति विदिया होंगी और वि जो भी जो हम गत्री जो हमगी हो है